इस वीडियो में आपको बताएंगे यह गाला कैसे बनेगा हमारे वीडियो को पूरा देखें जब समझ मैं आगा कैसे गाला बनता है हमारे हमारे चानल को अभी तक आपने सस्क्राइब नहीं किया तो इस तरह साप सस्क्राइब कर लें और बेल आइकोन को भी दबा दें यहां से भी साथ सीधा कर लिजिए एसकेल से इस तरह से अब इस पेस्टिंग को सीधा कीजिए यहां से साड़े छेइंची पर मारका माजिए और यहां से भी साड़े छेए और इस तरह से आप सीधा कर लिजिए और इधर से भी और इसको गुलाई का मारका दे दिजिए इस इसे सबसे मरका दे दीजिएगा और यहां पर भी इस तरह से यह मरका थोड़ा तेज कर लिजिए उसके बाद में अब अब इसको कटिंग कर लिजिए इस तरह से कर लिजिए इसको कटिंग करने के बाद में आधा अधा इंची का फिर मरका मार लिजिएगा आधा पौन इंच पर इस टाइप से मरका मार लिजिएगा जिसी साबसे कटा हुआ है उसी तरह से फिर से दुबारा से कटिंग कर लिजिएगा आधा पौन इन चीछ फोड़ कर कि भार कहीं से को कब दीजिए इस तरह से आप कटिंग कर लिजिए कि इस तरह से कटिंग कर लिजिए कैंब कर ने को कपड़ा ना चाल इसको और फिर देर हें चीगा कपड़ा काट काट लिजेगा पाइपिंल बनाने के लिए सिंगल बुट से बनाईगा बीच में धागा डालकर करके इस तरह साफव सील करके और धागा ख़िच़िए गा यह पल्टी बनेगा यह हो गया उपर से थोड़ा से काट लीजिए सभी कर लीजिए इस तरह से आप खीच के पल्टी कर लीजिए इस तरह से आप पल्टी कर लीजिए इसको यह आपका बनेगा और इसको यह चिपका कर गए और इसका लंबाई तेरा इंची करिब दे दिजिएगा तेरा इंची और डेर इंची यह चावड़ा और इसको अब इस तरह से उपर में थोड़ा से सिलाई चला लीजिए एक चांप पर क्योंकि मूड़ा हुआ रहेगा एब इस सेंटर समय कर लीजिए और इसको जासे गाला है गाला बनातिए उसी हिसाब से आप सिलाई कर लाँ फूबेस्टिंग पी और तुन प्रफर नाματα cycle ओप जयेगा सब्ळस्प प्रिश्ञा इस तरह से सिला दीजिए और यह फो गया आप कट खर लीजिए यहां पर विल्कुल कोने तक कटेंग केजिए लिए सिलाई तर उपर से एक चांप पर सिलाई मार लिजिए आप इस तरह से शिलाई मालने को बाद में एक पीला कपड़ा लिजिएगा पीला कपड़ा उरेबी में काट लिजिएगा और ये तो वैसा है सिधा में खड़ा में डेड़े इंच कमार का मालने लिजिएगा ये वाला कि वह और जो लूँप लूपी के लिए जो बनाए थे पाइपीन उसको मोड के इस तरह से अब 5 इनज पर सिलैर कर लिए जार तरफ से लस आमने सामने में इस तरह से delivery पर अपर कपड़ा काट कर लिजिए इस तरह से जोईट कर लिजे दोनों सैड मैं स्ट कर किनार किनार में सिलाई चला लिजे सें अब ऊपर में चला लिजे कि है लब सिलाई लब सिलाई चला लेजे दोनों सेड में यहीं से मोड़ना है यहीं से मूड़े गई है ठीक है यह उरेवी में कपड़ा है पीला कपड़ा यह करीब आधाईंची का है इसको ऐसे रख के सिलाई कर लेजे उरेवी में कपड़ा होना जरूरी है तिर्चा में अगर ख़डा में रहेगा या आडा में तो नहीं बन पायेगा इसलिए उरहेबी में ही कपड़ंडा होना चाहिए पाइपीन टाइप का निकाल लिजएगा एक साइट से कपड़ा काट लिजए इसको फिर मोड़ करके सिलाई कर लिजए इस तरह साब सिलाई कर लिजे, मोड करके, थोड़ा बढ़े सी सिलाई कर लिजेगा, ध्यान से मोड़ियेगा, यह मोड़िये, बस यह बन गए गाला, अब इस कपड़े को ऐसे मोड कर सिल देजे, इस स्टेप साब मोड लिजे, ऐसे बराबर कर लिजे, कहां से सही रहेगा, अब इस तरह साब रख करके, लब सिलाई चला लिजे, लब सिलाई इस तरह साब चला लिजे, यह लब सिलाई चल गए, इधर से भी मोड के, लब सिलाई चला लिजे, हमारे चानल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लेज आप सब्सक्राइब कर लिजे, और इस तरह से धागा, यह पाइपिन डाल लिजे, इस तरह सब पाइपिन को एक दूसरे में गुशा लिजे, इसको गुशाने के बाद में, एक नीचे कपड़ा कटिंग करके सिल लिजेगा, इसी धागे में, किस तरह सब लाएगा, दिखा रहा हूँ आगे, आगे मैं आपको दिखाता हूँ, यह आपका धागा डल गया है, धागा डल गया, अब यह कपड़ा काट लिजे इस तरह से, दो पीस, और इसको मोड करके, इस टाइप से मोड लिजे, और सिलाइक कर लिजे, जैसे सिलाइक कर रहा हूँ, इसे किजिएगा, यह अब इसको खिच लेगे, यह बन गया, ठीक है, कोई दिक्कत है, तो कॉमेंट करें, बहुत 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 जाएबूट झाल झाल